नमस्कार दोस्तों, आज आप पढ़ेंगे कच्छा वारवी अंग्रेजी सामान जनरल इंगलिस की जो टेस्ट बुक है, उस टेस्ट बुक के महत्पून क्वेस्चन वो भी वार्सिक परिक्षा 2021 के लिए तो ध्यान से इस वीडियो को देखना, हम एक एक अध्याय के आपको important question बताएंगे, जो आने के ज़्यादा चांस हैं, तो ध्यान नेना, सबसे पहले lesson की बात करें, जिसका नाम है teach me to listen lord, तो इस poem के कौन-कौन से important question है, पहला जो important question है, who are the people far from us, मतलब हम से दूर कौन लोग है ये question IMP है, सबसे ज़्यादा IMP, अगला question जो आपको करके जाना है, whom does the poet wish to trust, कभी किस पर विश्वास करने के लिए कहता है, फिर अगला question जो है, how could listening to one's inner voice be helpful, अपनी अंतर आत्मा की आवाज सुनना किस प्रकार से सहायक हो सकता है, तो lesson बनके आप तीन ही question करें, कोई भी question आएगा इन तीनों मैंसे ही आएगा, आगे बढ़ते हैं, lesson 2 की बात करें, तो lesson 2 जिसका नाम है, friend who came from the sky, इसके देख लेते हैं, कौन कौन से question आपको करने चाहिए, तो इसका पहला question जो आप करके जाएं, what was mini doing in the balcony, mini balcony में क्या कर रही थी, दूसरा question है, what disability did mini have, मिनी में कौन सी विकलांगता थी, या क्या अपंगता थी mini में, इसके बाद अगला question है, how was the word fed, चडिया को खाना कैसे खिलाया गया, अगला question है, what was the wall that fell in her lap, मतलब mini की गोद में गिरने वाली गेंत क्या थी, फिर अगला question है, describe the ducks farewell, वदक की बिदाई का वरणन की जिए, ये दीरगुत्र की question में आएगा, वदक की बिदाई का वरणन कीजिए, एक और इसका question हमने रखा है, who do you think आपके अनुसाद, the story is about mini or duck, why, आपके अनुसाद कहानी किस के बारे में है, mini के बारे में, या वदक के बारे में क्यों है, तो ये दो question ऐसे हैं, जो long type के हैं, दीरगुत्रिये में प पूंचे जाएंगे, अगली lesson तीन की बात करें, जिसका नाम है, आप father's letter, तो देखिए इसके कौन-कौन से question आपको करके जाना है, पहला question, what happens if we prejudge people and future events, क्या होता है, यदि हम लोगों और भविश्य की घटनाओं पर पहले से निड़य कर देते हैं, और second question है, जो सबसे सार्म, hostility, सत्रूता को निश्क्रिय करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है, तो ये दोनों ही सबसे ज़्यादा most है, लेकिन दूसरा question और भी ज़्यादा most है, अगला question देखिए, what is the main difference between playmates and schoolmates, जो school के साथी और खेल के साथी होते हैं, उन दोनों में क्या difference होता है, ये दीर गुत्रिय के लिए ज़्यादा IMP है, फिर देखिए, अगला question है, कि why does the author choose this occasion to advise his son, के लेखक जो है, इस अवसर को क्यों चुनता है, अपने पुत्र को सलाय देने के लिए, तो ये question भी IMP है, तो इस chapter के आप 4 ही question करें, इनी 4 में से पूंचे जा सकते हैं, इसके बाद अगल चेप्टर है, lesson 4, जिसका नाम है, wonderful world, जो poem है, इसके देख लेते हैं, कौन-कौन से question IMP हैं, पहला question है, इसका IMP, heart is the attire of the earth, प्रत्वी की पोसा क्या है, ये question IMP है, second question देखें, Why does the poet regard earth our friend, कभी प्रत्वी को एक मित्र क्यों समझता है, एक और question IMP है, heart make the poet think that man is God, greatest creation, किस कारण कभी सोचता है, कि मानव इस्वर की महानतम रचना है, तो इस poem के तीन ही answer आपको याद करके जाने है, इनी 3 में से question पूंचा जा सकता है, इसके बाद lesson 5 और 6 जो है इस साल कोरोना की वज़े से कार्ट दिये गए हैं, तो lesson 5 और 6 के हम आपको कोई question नहीं बताएंगे याद करने के लिए, अगला lesson है, सेविन, जिसका नाम क्या है इन्दा country, ये भी एक poem है, तो इस poem के कौन-कौन से question आप पढ़के जाएंगे, तो पहला question है, what kind of life does the poet find in the woods, कभी को वनों में किस प्रकार का जीवन मिलता है, ये question जरूर आप पढ़के जाएं, अगला question है, why does the poet not admire the beautiful sides of the city, कभी जो है सहर के सुन्दर द्रश्यों की प्रसंसा क्यों नहीं करता है, ये भी question IMP है, एक और question रखा है हमने, what is the difference between our selfish and helpless men, मतलब यहां पर क्या अंतर है, एक स्वार्थी और एक आसाहाई वेक्ती में क्या अंतर होता है, इसके बाद एक और question है, what happens क्या होता है वेंदा पोएट, जब कभी visits जाता है, the great places बड़ी बड़ी जगों पे जाता है इंदा सिटी, मतलब जब कभी सहर में बड़ी बड़ी जगों पे जाता है, तो क्या होता है, तो इस पोएट के चार आंसर आप पढ़के जरूर जाएं, अगले lesson की बात करें, lesson 8 जिसका नाम है, ants and beans, मतलब धे और सादन, तो इसके दिखते हैं कौन-कौन से question IMP है, पहला question IMP है, who was Swami Arvasu, what was he doing under the voluntary, अब दिखी यहाँ दो question मिला के खटा पुंच लेते हैं, कि स्वामी Arvasu कौन थे, वह वर्गत के पेड के नीचे क्या कर रहे थे, अगला question IMP है, जो, what did Virju see when he peeped into the hut, के Virju ने क्या देखा जब उसने जोपडी में जहांका, अगला question है, what according to Brahmadat, made Virju the thief nobler than Swami Arvasu the sage, मतलब, Brahmadat के अनुसार, Virju जो चोर था, वो Swami Arvasu से जादा महान कैसे बन गया, ये भी question IMP है, अगला question, what miracle did the sage and his followers witness the next morning, अगली सुबह, मनीशी और उसके अनुयाई उने कौन सा चमतकार देखा, और इसके बाद अगला last question जो इसका IMP है, on what condition did the sage make Virju his disciple, मतलब, किस सर्थ पे Virju को अपना अनुयाई बनाया था मनीशी ने, तो देखें ये अध्या थोड़ी बड़ा है, इसलिए 5 question इसकी रखी गए है, ये पाँचों करके जाएं, इनी पाँचों में से प्रेशने पूंचा जा सकता है, इसके बाद अगला chapter 9 यो है, कट चुका है, तो lesson 9 का कोई question नहीं आपको करना, lesson 10 पे आ जाते हैं, जिसका नाम है दा हिल टॉप टेंपल, एक पोयम है, इस पोयम के कौन कौन से question आई एम पी है, देखें पहला question, how can one reach दा टेंपल, कैं हम मंदर तक कैसे पहुंच सकते हैं, फिर अगला question यदी देखें, तो what does the poet compare the human body with, कभी जो है, मानो सरीर की तुल्ला किसके साथ कर देता है, अगला question है, how does the secret spirit operate in human body, जो गुप्त जीवात्मा होती है, वो मानो सरीर में किस प्रकार से कारे करती है, तो देखें, इस poem के तीन ही answer हमने रखे हैं, और देखें, जो question हम आपको बता रहे हैं, इन सब के answer जो है, हमने पहले से आपको वीडियो में समझाए हैं, एक एक अध्याय को हमने complete किया है, अच्छे से, तो जिस भी अध्याय के question हो में आपको problem जाती है, एक बार वीडियो जरूर देख लें, उन अध्यायोंगे, हम नीचे आपको description में पूरी playlist की link दे देंगे, तो आप जो है जिस chapter में भी आपको समस्या जा रही है, उस chapter के question answer आप पढ़ लें, अगला lesson देखते हैं, lesson 11, जिसका नाम है दा rightful inheritor साफदार्थ, तो देखते हैं सध्या के कौन-कौन से question important है, पहला question, what made the author feel secure and high, किस चीज ने लेखब को सुरक्षित महसूस करवाया, और क्यों, अगला question है, who were the first visitors to the farm, मतलब खेत आने वाले, first visitors, मतलब पहले यात्री, कौन थे, फिर अगला question है, right two ways in which the cruise heritated the author, मतलब कौन से दो तरीके थे, जिन से जो है कौन ने लेखब को नाराज कर दिया था, उन दो तरीकों को लिखना है, अगला question, what similarities did the hex share with crows, मतलब जो है, के बाज कौवों के साथ कौन सी समानता रखती थी, अगला question है, what were the consequences of poisoning the reds in and around the house, मतलब यहाँ पे, जाहर दैने के परिणाम क्या थे, जोहों को जाहर दैने के परिणाम क्या थे, घर के अंदर और वाहर जब जोहों को जाहर दिया गया था, तो क्या-क्या परिणाम हुए थे, तो देखे इस chapter के आपको 5 ही question करके जाना है, थोड़ी बड़ा है, इसलिए हमने इसके 5 question रखे हैं, तो इन 5 हों question को अच्छे से करें, अगला lesson 12 की बात करें, the value of man, तो देखे यह chapter भी बड़ा है, तो इसके question थोड़ी जादा होंगे, पहला question है, भाट वाज, घासी स्कंप्लेंट टूदा पंचायत, के घासी की पंचायत के लिए क्या सिकायत थी, सेकिंड question, भाट इड़ घासी नोट वाया वाइस्किल, के घासी ने साइकिल क्यों नहीं खरीदी, ये भी question IMP है, third question है, भाट इड़ कंचेदी से, ही बीट अप घासी, कंचेदी ने घासी को पीटने पर क्या कहा, अगला question है, IMP, भाइड़ घासी, कर्स मास्टर जी, घासी ने मास्टर जी को क्यों कोसा, अगला question है, भाइड़ मोहन ने, हिज एज, ट्रक साब, मोहन ने अपने गधे का नाम, ट्रक साब क्यों रखा, और फिर अगला last question है, भाइड़ सर्पंच से, ही कंसीडर्ड, एन एज, मोर रेलाइबल देना में, तो सर्पंच ने ऐसा क्यों कहा, या सर्पंच ने कहा, कि व क्योंकि ये chapter थोड़ी बड़ा है, तो इसके 6 questions ये अच्छे से complete कर लें, इसके बाद अगला lesson 13 देखें, forest and river की बात करें, एक poem है, इसके कौन-कौन से question है, आई एम पी, देखें, भाइड़ दा forest and वी दा river, के वन नदी से इरस्या क्यों करता है, एक question ये आई एम पी है, अ अगला question, how does the river prize the forest, के जो है नदी वन की प्रिसंसा किस प्रिकार से करती है, और अगला question है, के why does the river consider its journey meaningless, नदी अपनी आत्रा को निरर्थक क्यों मानती है, और अगला question है, what is the forest complaint about its life, वन को अपने जीवन के प्रतिक क्या सिकायत है, देखें, इस poem के थोड़ी जादा आंसर हैं, तो पांच answer हम आपको बता रहे हैं, ये पांचों अच्छे से कर लें, अब देखें, आपके mind में question आ रहा होगा, के सर इतने सारे question बता रहे हैं, तो हम इतने सारे इसलिए बता रहे हैं, क्योंकि थोड़ी यदि आप जादा पढ़के जाएंगे ना, तो कोई नुकसा नहीं होगा, यदि हमने कम बताएं, और आपने कम पढ़ें, और यदि एक दो question ही बाहर से हो गए, तो आप कहेंगे के जो सन्य बताएं, उनमें से आई नहीं, इसलिए हम courses यही करें, क्योंकि आपको तो पढ़ना है, आप थोड़ी दो चार जादा भी पढ़ सकते हो, लेक क्योंकि 14 चेप्टर कम हो चुका है, तो lesson 15 की बात करें, जिसका नाम क्या है, the eyes are not here, आखें यहां नहीं है, इसके कौन-कौन से question है, तो देखें इसका जो है पहला question है, कि what instruction did the girl's parents when they saw her off, तो यहां पे कौन-कौन से निर्देश उस लड़की के माता पिता ने दिये थे, अगला question है, कि what the author mean by a safe remark, कि लेखक का एक सुरक्षित रिमार्क से, एक सुरक्षित टिप्णी से, क्या मतलब है, अगला question, why did the new passenger not notice, दागल सेयर, मतलब नए आत्री ने लड़की के बालों पर ध्यान क्यों नहीं दिया, यह question भी IMP है, अगला question है, कि what the author trying to laugh है, कि लेखक हसने का प्रयास क्यों कर रहा था, इसके बाद दिखिया, अगला question यह long tight वाला answer है, और यह जादा तर पूछा जा सकता है, तो do you think the author was blind by worth, आपके अनुसार, क्या लेखक जन्मान्द था, justify your answer from the hints given in the story, इस story में जो कुछ आपको संकेत दिये गए होंगे, उनकी सहायता से अपने उत्तर की पुष्टी करना है, तो इस chapter के आप 5 ही question करके जाएं, इन्ही 5 में से 100% है के question आपको फस जाएगा, अगला lesson देखे, lesson 16 जिसका नाम क्या है, the English language एक poem है, तो इसके कौन-कौन से question है, सबसे most तो इसका यही question हम कहेंगे, what are the two meanings of the word cricket, cricket सब्द के दो अर्थ क्या होते हैं, सबसे जादा IMP है, फिर देखे, अगला question है, how is copper used in a kitchen, किचिन रसोई घर में तावे का उप्यूग किस प्रिकार से किया जाता है, यह भी question IMP है, एक और question इसकाम रख रहे हैं, heart yoga is the poet talking about कभी किस जोग के बारे में बात कर रहा है, तो इसको हमके तीन ही answer करें, इनी तीन में से कोई भी question परिक्चा में पूंचा जा सकता है, अब आगे का lesson यदी देखें, 17 और 18 जो है दोनों अध्या कट चुके हैं साल कोरोना की वज़े से, तो वो chapter आपको करने की जरूरत नहीं है, तो इस प्रिकार से आज हमने पूरी test book के जो है important important question सीखे, के कौन-कौन से important ऐसे question है, जो इस साल परिक्चा में पूंचे जा सकते हैं, तो आप इन question को अच्छे से जरूर कर लें, इसके बाद हम और भी आपको जैसे workbook के question answer भी उपलब्द करा देंगे, के कौन-कौन से important है, letter application, कौन सी report IMP है, तो ये सब चीजें उपलब्द कराएं वो grammar जरूर आप complete करते चलिए, धहन्यवाद